तो आज हम लोग बनाएंगे मेरा सबसे फेवरेट डिश जो की है चॉकलेट तो उसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए चलिए देख लेता है तो चलिए देखते हैं इसको हम लोग कैसे बनाएंगे तो हम लोग double boiling method में ये बनाएंगे इसका मतलब नीचे मैंने एक चाय केटल रखा है उसमें मैंने एक लास पानी डाला है पानी गरम होने के बाद उसमें हम लोग एक और बरतन या फिर मैंने ही यहाँ पर करमिक्स वाला रखा है इसमें हम लोग ऊपर वो sauce बनाएंगे तो पहले हम लोग flame high कर देंगे उसमें हम लोग अभी तेल डालके उसको गरम करेंगे तो तेल को हम लोग थोड़ा सा पांच मिनिट छोड़ देंगे गरम होने के लिए तो साइड से थोड़ा थोड़ा निकलने लगा है इसका मतलब तेल थोड़ा सा गरम हो चुका है इसमें हम लोग एक कप चीनी डाल देंगे पहले इसको एक बार मिला लेंगे तो हमको मीडे मांच पली ही रखना है अगर आपको लगे कि बहुत जादा गरम हो रहा है तो इसका मतलब आप स्लो कर सकते हैं इसमें मैंने जो एक कप दूद लिया था वह पे डाल दूँगी अभी और चीनी मिलने तक इसको हम लोग थोड़ा सा मिलाते रहेंगे तो चीनी अभी अच्छे से मिल चुका है इसमें हम लोग 3-4 cup cocoa powder डालके इसको अभी हम लोग continuously बिलाएंगे आंच लोपी ही रखे आप और इसको हम लोग continuously पूरा मिलाते रहेंगे जब तक चॉकलेट पाउडर पूरा मिक्स हो जाए तो अभी पांच से साथ मिनिट हो चुका है चॉकलेट पाउडर चीनी सब कुछ हचे से मिल चुका है इसमें हम लोग जो मैदा था देट चमच वह वाला डालके और बांच मिनिट के लिए इसको हम लोग मिला लेंगे अंच लो ही रखे मैदा जो है इसको डालने से पूरा थिकनेस आ जाता है इसमें से बहुत बहुत ही जादा अच्छी कुछ भू आने लग चुकी है तो आप लोग देख सकते हैं इसमा जादा थिक हो चुका है तो अभी हमारा चॉकलेट सॉस पूरा बन चुका है तो इसको हम लोग केक डेकोरेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं लाइक चॉकलेट सॉस या फिर अगर हम इसको तीन से चार घंटा फ्रिजर पे रख लेंगे तो ये पूरा चॉकलेट जैसा बन जाएगा आप भी बनाईए घर पे और कैसा लगा जरूर कमेंट करिएगा थैंक्स पूर वाचिंग डू लाइक शेर इंड सब्सक्राइब बाई बाई